मुझे झुट बोलने से सबसे ज्यादा नफरत है फ्रेंट्स करिबर हमें अपने लाइफ में इस तरह के से ज्डेसेश बोलना होता है जहाँ कहते हैं किसी इनसान को किसी चीज से सबसे ज्यादा नफरत है जैसे मुझे नसा करने से सबसे ज़्यादा नफरत है मुझे धोका देने से सबसे ज़्यादा नफरत है मुझे शराब पीने से सबसे ज़्यादा नफरत है मुझे जुवा खेलने से सबसे ज़्यादा नफरत है मुझे चूगली करने से सबसे ज़्यादा नफरत है और अगर आपका sentence past में है तो आप कहेंगे what I most hate was कैसे आई ये सबात को example में बेहतर तरीके से समझे मुझे चुगली करने से सबसे ज़्यादा नफरत है तो sentence के लिए आप कहेंगे what I most hate is backbeating यानि मुझे चुगली करने से सबसे ज़्यादा नफरत है फ्रेंट्स यहां पर मैं आपको बता दू यहां इजारव या वाजबार के बाद आने वाला verb आएंटी फॉर्म में होगा यानि जीरंट के सकल में होगा मुझे चुरी करने से सबसे ज़्यादा नफरत है what I most hate is stealing मुझे शराब पीने से सबसे ज़्यादा नफरत है what I most hate is drinking मुझे धोका देने से सबसे ज़्यादा नफरत है what I most hate is cheating यानि मुझे धोका देने से सबसे ज़्यादा नफरत है मुझे जुआ खेलने से सबसे ज़्यादा नफरत है What I most hate is gambling तो friends उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात समझ में आया कि जब आपको कहना हो किसी इंसान को किसी चीज से बहुत ज़्यादा नफरत है को बोलने के लिए आप इसी structure का इस्तेमाल करेंगे Friends अगर वाकई आपको ये concept समझ में आया तो क्या इस topic पर दो sentences कमेंट बॉक्स में लिखेंगे यहां मैं आपको एक खास बात बता दू कि अब आप मेरी English speaking course का software भी download कर सकते हैं जिसका link मैंने description में दिया हुआ है फिर मिलते हैं कुछ और अच्छे interesting lesson के साथ तब तक के लिए बाई